तो देखिए इस तरह से मैंने इसके दोनों साइड में इस तरह से कर लिया। अब मैं आपको बताऊंगी ये जो मैंने येलो कलर से स्क्वायर बना इसे कैसे बनाना है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे तो देखिए ठीक यहाँ पे इस तरह से ग्राफ के पास मैंने नीडल को निकाल लिया है। ये वाला मैंने बहुत बार बनाया है, एक बार मैं आपको फिर से बताऊंगी स्टेप बाय स्टेप। फिर हमें यहाँ से यहाँ आना, तो जब हम यहाँ आएंगे तो सेम इसी सेंटर में हमें नीडल को डालना और इस तरह से ट्रायंगल के पास नीडल को निकाल लेना। अब हम यहाँ से यहाँ आएंगे तो सेम इसी तरीके से देखिए हमें या सेम पॉइंट में नीडल को डालना है और इसके सामने जो ये ट्रायंगल है यहाँ पे नीडल को निकाल लेना और थ्रेड को हमें नीडल के आगे रखना है। तो जैसे जैसे आपका ग्राफ जा रहा है आपको वैसे वैसे जाना है। अब हम यहाँ से आएंगे और फिर हमें यहाँ से यहाँ आना, तो पहले वाले थ्रेड के ऊपर से दूसरे वाले थ्रेड के नीचे से, तो हमें सेम पॉइंट में जहाँ से पहला ही पहले से ही थ्रेड है थ्रेड है बस हमें वहाँ पे इस तरह से अपने नीडल को डालकर ग्राफ के पास निकाल लेना है। तो फिर हम यहाँ से आएंगे और फिर हमें यहाँ से यहाँ आना, तो पहले वाले थ्रेड के ऊपर से दूसरे वाले के नीचे से। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बता रही हूँ ताकि आपको बनाने में बहुत आसानी है। बहुत सिंपल डिज़ाइन है और आप देख ही सकते हैं ये बनने के बाद कितना खूबसूरत लग रहा है। आप इसे बूटे के रूप में sari, dupatta, bed sheet, table cloth, cushion cover, किसी भी जगह आप इस डिज़ाइन का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे तीन कलर का इस्तेमाल किया, आप चाहे तो एक कलर से भी बना सकते हैं, दो कलर से भी, आप अपने पसंद का कोई भी कलर ले सकते हैं। तो अब हमें यहाँ इस वाले स्क्वायर में आएंगे और यहाँ से हमें यहाँ आना है। तो बस एक एक करके हमें इन तीनों के बीच से नीडल को निकाल लेना है। तो देखिए अभी हम यहाँ आएंगे तो मैंने यहाँ पे निकाला, ये जो पहला वाला थ्रेड है इसे हम उठा लेंगे। फिर से हम यहाँ आएंगे, पॉइंट के बीच से निकालेंगे, पहला वाला थ्रेड उठा लेंगे। तो बस इसी तरह से हमें एक एक करके सब स्क्वायर को हमें भर लेना। अब चार थ्रेड हो गया तो इस तरह से देखिए डाउन अप डाउन। फिर हम यहाँ आएंगे तो यहाँ भी इसी तरह से ये जो पहला वाला थ्रेड है इसे उठाना है और यहाँ से अब हमें यहाँ आना है। तो यहाँ भी तीन पॉइंट है, तो हमें इन तीनों पॉइंट के बीच से बस नीडल को निकाल लेना है। फिर ये पहला वाला थ्रेड उठाएंगे, फिर हमें यहाँ आना है तो यहाँ से भी इसी तरह से पहला वाला थ्रेड उठा ले। फिर से हमें ये पहला वाला थ्रेड उठा लेना है। फिर हमें यहाँ आना है। एक सेमी सर्कल बनाते हुए हमें हर पॉइंट के बीच से नीडल को निकाल लेना। अब चार थ्रेड हो गया तो डाउन अप डाउन, फिर से हम सेंटर में आएंगे और यहाँ से अब हमें ऊपर वाले डायमंड में जाना। तो यहाँ भी इसी तरह से तीनों पॉइंट से एक एक करके हमें नीडल को निकाल लेना है। फिर हम यहाँ आएंगे, फिर इसी तरह से पहला वाला थ्रेड हमें उठाना है और फिर हमें लास्ट वाले पॉइंट में आएंगे। तो ये चार थ्रेड हो गया, तो इसी तरह से डाउन अप डाउन। फिर से हम मिडल में आएंगे तो यहाँ पे देखिए चार थ्रेड हो गया है, तो यहाँ भी डाउन अप डाउन। अब हम लास्ट वाले डायमंड में आएंगे तो यहाँ भी इसी तरह से एक एक करके हमें तीनों डायमंड तीनों पॉइंट के बीच से नीडल को निकाल लेना है। अब दूसरे वाले पॉइंट में आएंगे, पहला वाला थ्रेड उठाएंगे और ध्यान रखना कि आपको लूज, आपको थ्रेड को थोड़ा सा लूज रखना है, इसे ज़्यादा टाइट नहीं करना है। फिर से चार थ्रेड हो गया तो इसी तरह से देखिए पहले और तीसरे वाले थ्रेड के नीचे से और यहाँ सेम इसी जगह हमें नीडल को डाउन कर लेना। तो देखिए मेरा ये स्क्वायर भी बनकर तैयार है और आप देख ही सकते हैं ये कितना खूबसूरत लग रहा है। अगर आज का मेरा ये वीडियो पसंद आए तो आप इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।